जैहिन दोस्तों सागत है आपका अपने यूटूब चैनल केडी जॉप्सनीज में आज के वीडियो में हम आफटर 10th कैरियर आप्शन के बारे में बात करेंगे कि 10 पास करने के बाद अगर आप कोई कैरियर चूज करना चाहते हैं काउन सा कॉर्स आपको करना चाहिए और मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा 10th के बाद वैसे आप 12th कर सकते हैं और ग्रेजुशन भी कर सकते हैं लेकिन बहुत से स्टुडेंट होते हैं जो 10th पास करने के बाद ऐसा कॉर्स करना चाहते हैं जो कम फीस में कम समय में कोई अच्छा सा कॉर्स कर सके कौन कौन से कॉर्स आपके लिए बहतर रहेंगे जो आप पसंद भी करते हों और कम समय में आप अपना कैरियर बनाना चाहते हों मैं आपको यहाँ पर लगभग सभी डिप्लोमा कोर्स के लिस्ट प्रोवाइट करूँगा आपका जिसमें इंट्रेस्ट हो आप कमेंट करके बताना मैं उस कोर्स का फूल डिटेल में वीडियो बनाऊंगा आगे बढ़ने से पहले दोस्तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली जॉब की लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले आप तक पूछें पहले हम बात करेंगे इंजिरिंग डिप्लोमा कोर्सेश के बारे में जो आप टेंथ पास करने के बाद कर सकते हैं दोस्तो आप देख सकते हैं टिप्लोमा इन इंजिनरिंग तो यह सब धेर सारी जो है की कोर्सेश हैं तो जैसे देख सकते हैं आप Diploma in Mechanical Engineering, Civil Engineering, Electric Engineer, Computer Engineering, Electric and Electronics देख सकते हैं दोस्तों आप Computer Science and Engineering, Automobile देख सकते हैं, Information Technology देख सकते हैं, Electronics Engineering देख सकते हैं, Chemical Engineering, Production Engineering, Mining Engineering, Architecture Engineering, Biomedical Engineering, Petroleum Engineering, तो धेर सारी courses हैं दोस्तों आप इनमें से कोई भी चूज करके या फिर जिसमें आपका interest हो जो आपको पसंद हो सब कर सकते हैं, तो आगे बात करते हैं दोस्तों, अगर आप Art field में जाना चाहते हैं, तो इसमें आपके पास कौन कौन से Diploma या Certificate courses हैं, आप देख सकते हैं द सकते हैं, आगे हम बात करते हैं दोस्तों, डेंटल के बारे में, अगर आप डेंटल में जाना चाहते हैं, तो आपके लिए courses है, Diploma in Dental Mechanics, Diploma in Dental Hygienist, इसके अलामा अगर आप होटल मेनेजमेंट में जाना चाहते हैं, तो आपके लिए course है, Craft Mansive Course in Food Production, एक 1 year 6 month का course रहता ह इसको भी आप कर सकते हैं, इसके साथ ही Certificate in Animation में भी आप Certificate ले सकते हैं, तो हम इस वीडियो में, Diploma और Certificate courses के बारे में जाना, कि दस पास करने के बात कौन कौन से course, किसमें हम career बना सकते हैं, तो दोस्तों, इन सभी में से किसी भी course के business course के बारे में आप फुल वीडि आप तक कोचे